हेलो बच्चे हों कैसे हैं आप सब आज की इस वीडियो में हम कक्षा 5 की चेप्टर डाकी की कहानी कावर सिंग की जुबानी को पढ़ेंगे तो चलिए सुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को शिमला की माल रोड पर जनरल पॉस्ट ऑफिस है उसी पॉस्ट ऑफिस के एक कमरे में डाक छाटने का काम चल रहा है सुबह के साड़े ग्यारा बजे हैं खिड़की से गुनगुनी धूप चनकर आ रही है इस धूप का मज़ा लेते हुए दो पैकर और तीन महीला डाकिया पटाफट डाक छाटने का काम कर रहे हैं वहीं पर मैंने सरकार से पुरुसकार पाने वाले डाकियां कवर सिंग जी से बात की यही वादचीत आगे दे जा रही है तो इस पार्ट के जो राइटर है जो लेखक हैं वो बता रहे हैं कि यह जो घटना है वो कहां की है शिमला के माल रोड़ पे जो जनरल पॉस्ट आफ़ेस है वहां पे है वहाँ पे डाक छाटने का काम चल रहा है और वहीं पे जो है सरकार से पुरुषकार पाने वाले डाकिया जिसका क्या नाम है कवर सिंगी उनसे लेखक ने बात की है वो क्या बात की है वही इस पार्ट में आगे दी गई है तो सबसे पहले लेखकों से पूसते हैं कि आपका सुब नाम क्या है तो डाकिया जवाब देता है मेरा नाम कमर्सिंग है मैं हिमाचल परदेश के शिमला जिले के नेर्वा गाओं का निवासी हूँ मेरी उम्र 45 साल है तो अपना नाम जो कमर्सिंग बताता है हिमाचल तीन लड़कियां और एक लड़का दो लड़कियों की शादी हो चुकी है मेरा एक और बेटा भी था वह है मेरे गाउं में पहाड़ी से लकडियां लाते हुए गिर गया और जिससे उसकी मौध हो गई तो एक लड़का जो है उसकी डेथ हो चुकी है उसके बारे में भी वह आपके बेटे के साथ जो हुआ उसका हमें बहुत दुख है आपके इलाके में इस तरह की घटनाएं क्या अक्सर होती है तो लेखकुन से पूछ रहा है कि आपके बेटे के साथ जो हुआ उसका हमें काफी दुख है लेकिन क्या इस टाइप की घटनाएं है वो आपके एरिया म अक्सर होती रहती हैं जी ऐसी घटनाओं का होना ऐसा धार नहीं है यहाँ पर हर साल तिर्ची ढलानों या धाकों से घास काटते हुए कई ओरतें गिर कर मर जाती हैं फिर भी यहाँ ऐसे ही रास्तों से चलना पड़ता है क्योंकि दूसरे कोई रास्ते होते ही नहीं है तो यह जो डाकिया है कावर सिंग जी यह बता रहे हैं कि यह हमारे मजबूरी है और हर साल कई ओरतें यहां से गिर जाती है हमारे गाओं में अभी तक बस भी नहीं पहुंच पाती है हिमाचल में हजारों ऐसे गाउं हैं जहां पैदल चलकर ही पहुंच सकते हैं और वो बता रहा है कि हमारे गाउं में अभी तक बस भी नहीं पहुंच पाती है क्योंकि रास्ते ही इतने खराब हैं वहाँ तक बस का पहुंचना अभी तक possible नहीं हो पाया है फिर आपके बच्चे पढ़ने कैसे जाते होंगे मेरे बच्चे गाओं के स्कूल में पढ़ने जाते हैं स्कूल लगबग 5 किलोमेटर दूर है मेरी एक लड़की दस्वी तक पढ़ी है दूसरी बारवी तक तीसरी लड़की बारवी कक्षा में पढ़ रही है और बेटा दस् करते हैं वहाँ आपके अलावा और कौन-कौन है क्या आपको ड़काया ही कहकर बिलाते हैं तो फिर मुझे बहुत कुछ करना होता है चिठियां, रजिस्ट्री पत्र, पार्सल, बिल, बुढ़े लोगों की पेंसन आदी छोड़ने गाउं गाउं जाता हूं तो ये सारे काम वो उसको करने पड़ते हैं डाकिये को कवर्सिंग को क्या यह सब अभी भी करना पड़ता है क्योंकि अब तो सूचना और संदेश देने के बहुत से नए तरीके आ गए हैं सहरों में भले ही आज संदेश देने के कई साधन आ गए हैं जैसे फोन, मोबाइल, इमेल अगेरा लेकिन गाउं में तो आज भी संदेश पहुंचाने का सबसे बड़ा जरिया डाक ही है इसलिए गाउं में लोग डाकिये का बड़ा आदर और सम्मान करते हैं अपनी चिठी आधी पाने के लिए डाकिये का इंतजार करते हैं हमने सुना है कि हमारी डाक सेवा दुनिया की सबसे बड़ी डाक सेवा है यह भला कैसे तो फिर कवर सिंग उसको जवाब देता है सुना तो आपने बिल्कुल ठीक है हमारे देश की डाक सेवा आज भी दुनिया की सबसे बड़ी डाक सेवा है और सबसे सस्ती ही मिसित्त पांच रूपह में देस कि किसी भी कोने में हम चिठी में फेस सकते हैं पोस्ग तो किए बड़ी डाक जी आप सेवा होने के साथ साथ दुनिया के सबसे सस्ती डाप सेवाओं में भी आती हैं वो बोल रहा है कि पोस्टपर तो सिरुफ 50 पैसे का क्या चाहिआ अपसे में भी आप जू है अपना संदेज कहीं भी भेज सकते हैं आपको अपनी नोक्री में मजा तो बहुत आता होगा तो कावर सिंग उसको जवाब देता है मुझे अपनी नोकरी बहुत अच्छी लगती है जब मैं दूर नोकरी करने वाले सिपाही का मनी ओर्डर उसके घर पहुँचाता हूँ तो उसके बुढ़े मावाप का खुसी बरा चेरा देखते ही बनता है ऐसे ही जब किसी का रजिस्टी पत्र पहुचाता हूँ जिसमें कभी रिजालरट कभी न्युक्ति पत्र होता है तो लोग बहुत खुस होते हैं बुढ़े दादा और बुढ़ी नानी तो pension के पैसे मिलने पर बहुत ही खुस होते हैं छे महीनों तक भी मेरा इसके लिए इंतजार करते हैं हिमाचल में बुढ़े लोगों को pension हर छे महीनों के बाद इखटी ही दे जाती है तो बता रहा है कमर सिंग की मुझे प्री नोपरी क होती है तो जब उसको pension मिलती है तो लोग बहुत खुस होते हैं और उसको आशिरवाद भी अंदेते हैं क्या आप शुरू से इसी डाग घर में काम कर रही हैं शुरू में तो मैंने लाहोल्स पीती जिले के किब्बर गाउं में तीन साल तक नोकरी की है यह हिमाचल का सब से उचा गाउं है इसके बाद 5 साल तक इसी जिले की काजा और 5 साल तक की नोर जिले में नोकरी की है उस वक्त इस गाउं में टेलेफोन नहीं थे बसे भी सिर्फ मुख्यालों तक ही जाती थी अभी भी ऐसे कई गाउं है जहाने तो बस जाती है और नहीं वहाँ टेलेफोन है ऐसी जगह में क्रामिट डाक से उतका बहुत अमान किया जाता है तो कावर सिंग उसको बताता है कि सुरू में लाहोल्स पिती जिले में किबर गाउं है वहां में तिम साल नोकरी की और यह किबर गाउं है यह हिमाचल का सबसे उच्छा गाउं भी है उसके बाद जो है पांस स जो है कि नोर जिले में भी उसने नोकरी की है आप पहाड़ी लाके में रहते हैं जाहिर है डाक पहुंचाना आसान काम तो नहीं होगा हां उसके लिए तो आती ही है जब मैं कि नोर जिले के मुख्याले रिकॉंग प्यों में नोकरी करता था तो सुबह 6 बजे मेरी डूटी शुरू हो जाती थी मैं 6 बजे सुबह सिमला जाने वाली बस में डाक का बुरा रखता था और रात को 8 बजे सिमला से आने वाली बस से डाक का बुरा उतारता था पैकर को ये सब काम करने पड़ते हैं कि नोर और लाहोल स्पित्ती हिमाचल प्रदेश के बहुत ठंडे तता उचे जिले हैं इन जिलों में अप्रेल महीने में भी बरफबारी हो जाती हैं बरफ के चलते हुए पैरों को ठंड से बचाना पड़ता है वरना स्नो बाइट हो जाते हैं जिससे पैर नीले पड़ जाते हैं और उनमें गैंगरीन हो जाती है जिससे उंगलियां जड़ सकती हैं इन जिलों में मुझे एक घर से दूसरे घर तक डाक पहुचाने के लिए लगबख 26 किलो मेटर रो जाना पैदल चलना पड़ता था हिमाचल में एक गाउं से दूसरे गाउं की दूरी लगबख 4 या 5 किलो मेटर तक होती है हिमाचल के गाउं छोटे छोटे होती हैं एक ग प्रोब्लम्स के बारे में बताता है कि कैसे नब होती उंचे ओ ठंडे जिलों में ठंडे गाउं इसको जाना पड़ता है वहाँ स्नोबाइट की समस्या गैंग्रीन की प्रोब्लम्स पैदल चलना वो सारी प्रोब्लम्स इनको आती हैं आपने बताया था कि पहले आप डाक लोग थे अब बैकर हैं इसके आगे भी कोई प्रोमोशन है क्या पैकर के बाद डाकिया बन सकते हैं बस एक इम्तिहान पास करना पड़ता है अभी तो काम के हिसाब से हमारा वेतन काफी कम रहता है सारा दिन कुर्सी पर बैठ कर काम करने वाले बाबू का वेतन कहीं ज्यादा होता है पैकर का वेतन बाबू के जितना ही हो जाता है अब तो डाकिये की नोकरी में लगना भी बहुत मुस्किल हो चुका है हम में से जितने डाकिये रिटायर हो चुके हैं उनकी जिए नए डाकियों को नहीं रखा जा रहा इससे पुराने डाकियों कर काम का बोश दिन प रखा जा रहा है काम पे जिससे पुराने जो डाकी हैं जो भी काम पे हैं उन पे जो बोज है काम का वो बढ़ता जा गया था यह है 1998 की बात है 29 जन्वरी को रात लगबग साड़े दस बजे का समय था बाहर से किसी ने फोस्ट ओफिस का दर्वाजा खटकटाया मैंने पूछा कौन है तो जवाब आया दर्वाजा खोलो तुमसे बात करनी है मैंने दर्वाजा खोला तो अचानक पांचे लोग अंदर खुसे और मुझे पीटना शुरू कर दिया मैंने पोचा क्यों पीट रहे हैं तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया सारे ओफिस की लाइटें बंद कर दी इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता मेरे सिर पर किसी भारी चीज से कई वार मारा जिससे मेरा सिर पट गया मैं लगातार चिलाता रहा उसके बाद में बेहोस हो गया और मुझे कुछ भी पता ने चला आगले दिन जब मुझे होस आया तो मैं शिमला के इंदरा गांधी मेडिकल कॉलेज के अस्पताल में दाखिल था सिर में बहेंकर दर्द हो रहा था उनकीनों मेरा 17 साल का बेटा म मुझे अस्पताल पहुंचाया मेरे सिर पर कई टांके लगे थे उसकी वज़े से आज भी मेरी एक आँख से दिखाई नहीं देता है तो यह अपनी घटना वो बता रहा कि कैसे वो सिमला के फॉस्ट ऑफिस में उसकी चोकिदारी की डूटी लगे थे और रात को कैसे 4-5 ल 2004 में मिला इसी नाम में 500 रुपये और प्रसस्ती पत्र दिया जाता है मैं और मेरा परिवार बहुत खुश हुए आज भी मैं गर्व से कहता हूं मैं बेस्ट पोस्ट मैं हूं और इसके जो लेखक हैं वो हैं प्रतीमा शर्माजी प्रतीमा शर्माजी ने लिखा हैं तो इसी स्वस्त्र रहिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में